तो हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो हम ड्राफ्टमैन का सिविल का पेपर सॉल्व कर रहे थे, जिसमें हमारे पास आई थिंक सेवेंटी क्वेश्चन तक हो गए थे और ये पार्ट थर्ड होगा, आज एंड हो जाएगा। जिसने भी पार्ट वन और टू नहीं देखे वो पार्ट वन और टू देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के बेसिक से आप तैयारी करें, इसी के रिलेटिव आप क्वेश्चन करें, ज़्यादा इधर उधर ना भागें, ठीक है। क्योंकि लेटेस्ट वाला है 2017 अभी हाल ही में तो है ना, तो इसी के लेटेस्ट वाले आप या इसके रिलेटिव वाले आप क्वेश्चन सॉल्व करें, ठीक है। तो आइए बात कर लेते हैं हम अब सेवेंटी वन क्वेश्चन से, है ना। तो इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। A circular steel bar of 20 mm dia circus a tensile load of 30 kilometer if E is equal to 2 into 10 to the power 5 Newton per mm square, the elongation in the 30 centimeter length of bar will be। तो इसका जो इलोंगेशन बताना है आपने, ठीक है। क्या होता है हमारे पास फॉर्मूला इलोंगेशन का? इलोंगेशन का जो फॉर्मूला हो जाता है पी एल अपॉन ए, आप वहाँ से फॉर्मूला रखेंगे तो देखिए हमें क्या दिया है, पी हमको दिया है थर्टी किलो न्यूटन, इसको न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में बदल देंगे इंटू थाउजेंड, ठीक है। एल, एल लेंथ कितनी दी है, लेंथ भी हमें थर्टी दी है, अपॉन ए एरिया कितना दिया है, पाई बाई सर्कुलर है ना, pi by four upon D square, D square कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी का स्क्वायर, ठीक है, इंटू ई कितना दिया है टू इंटू टेन की power five, two into ten की पावर फाइव, ठीक है। तो बेसिकली आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास one point four three zero centimetre इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। वन, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आंसर हो जाएगा कुछ पॉइंट, पॉइंट में आएगा आपका point one four three zero M M में आप बदल देंगे तो एम एम में आपके पास ये आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिक बात कर लेते हैं हम, the unit of strain is, strain की कोई यूनिट होती है? नहीं होती है, तो नो यूनिट, ठीक है, ये तो बहुत ईजी है। अब देखिए यहाँ पे calculate quantity of earthwork is excavation for foundation of room four into twenty, या एस्टिमेट का है आपके पास, एस्टिमेट का पार्ट क्वेश्चन बन गया है। Wall thickness is thirty centimetre, breadth of foundation ninety centimetre and depth of excavation one metre is. तो आप इसमें एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं, ठीक है। आपको थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा होगा क्योंकि टाइम नहीं है हमारे पास, है ना, इसलिए मैंने फ़ोटो और सॉल्व करके आपको दिखा दिया है। इसको आप स्क्रीनशॉट कर करके देख सकते हैं, ठीक है, अच्छे से, जिसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की।
In analysis of rate of contractor का कितना प्रॉफिट होता है, कॉन्ट्रैक्टर का जो प्रॉफिट होता है वो टेन परसेंट होता है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर। अब sanitary installation are provide according to I S, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर। सैनिटरी इंस्टॉलेशन किसके लिए होता है, कोड होता है चौबीस सौ सत्तर, ठीक है। जितने भी कोड होंगे आप इसको देख सकते हैं, इसमें मैं और बता देता हूँ आपको, है ना। इसमें मैं आपको देखिए one one seven two nineteen sixty three क्या बोलता है, क्या कौन सा कोड है, ये कोड जो आपके पास बन जाता है, ये बन जाता है वाटर सप्लाई ड्रेनेज के लिए। किसके लिए, वाटर सप्लाई ड्रेनेज के लिए ये कोड बन जाता है, वो भी सैनिटेशन से, ठीक है, water supply drainage sanitation, okay. बात कर लेते हैं बी वाला, मतलब यानी कि टू जीरो सिक्स फाइव किसके लिए बन जाता है, ये बन जाता है, ये कोड है आपका किसके लिए, water supply in building, water supply in किसके लिए, बिल्डिंग, बी यू बिल्डिंग के लिए आपके पास बन जाता है, है ना। इनको याद रखे रहना क्योंकि पक्का आ सकता है इसमें से एक बार क्वेश्चन, रिपीटेड होते हैं, आप देख लिया करें इस पेपर को, ठीक है। ये नहीं ये छोड़ दूँ करके अभी बाद में देखेंगे, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, अभी देखें सिलेक्शन लेना है तो, ठीक है। अब सी किसका है आपके पास, कोड सी जो बन जाता है वो बन जाता है एग्रीकल्चर से, किससे बन जाता है, कृषि से, एग्रीकल्चर से, ठीक है, एग्रीकल्चर एंड बिल्डिंग ड्राइंग से, ये सी वाला नाइन सिक्स टू वाला, ठीक है। और ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा डी हो जाएगा, ठीक है। तो बात कर लेते हैं हम, ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो next question seventy six, in whole circle bearing आपको दे रखा, कितना दे रखा, north forty forty four degree thirty minute west, ठीक है। तो इसका देखिए क्या बन जाएगा, कितना दे रखा आपको, नॉर्थ इतना दे रखा, तो इसका देखिए बेसिक नॉर्थ और वेस्ट दे रखा ना, तो थ्री सिक्सटी से आप माइनस कर देंगे जब फोर्टी फोर डिग्री थर्टी मिनट को, जो करेक्ट आंसर बन जाएगा आपके पास option number A correct answer जब आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। इनको थोड़ा जूम कर लिया जाए। The last reading, last staff reading in any setup of the instrumental and indicate shifting the instrumental, तो इसका जो आपका ऑप्शन रहेगा वो option number B correct answer बन जाएगा। यानी कि क्या कह रहा है कि अगर हमारे पास ये हमने कोई थियोडोलाइट मान लीजिए, ठीक है, पहली रीडिंग कौन सी होती है बैक साइड की, लास्ट रीडिंग कौन सी होती है फोर साइड की, और बीच की रीडिंग कौन सी होती है इंटरमीडिएट साइड की, ठीक है। यानी कि हमने यहाँ से अगर उठा के शिफ्ट करा तो वो बोल रहा है, तो उस इसको क्या बोलेंगे हम, इसको क्या बोलेंगे, लास्ट रीडिंग कौन सी है हमारे पास, ठीक है, लास्ट रीडिंग हमारे पास लास्ट स्टाफ रीडिंग कौन सी है, फोर्थ साइड, इसका जो करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है।
In vernier theodolite the least count is, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो option number D correct answer. क्यों? क्योंकि 20 सेकंड हमारे पास थियोडोलाइट की लीस्ट काउंट होती है, तो इन दोनों के बीच में मैच यही कर रहा है, तो बीस काउंट, 20 इसमें नहीं आ रहा है, 20 इसमें भी नहीं आ रहा है, 20 इसमें आ रहा है, बट 20 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, 20 सेकंड से। The end of a bridge super structure is known as, उसको कहते हैं जब ब्रिज बनाया जाता है हमारे पास, तो यहाँ पे जो बनाया जाता है, ठीक है, एंड में हमारे पास क्या बताया जाता है, अबेटमेंट। क्या बनाए जाते हैं, अबेटमेंट। एक मेरे पास ब्रिज की वीडियो भी होगी, वो भी आप देख सकते हैं। और बीच में हमारे पास पियर होते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास कहीं पियर बनाए जाते हैं, ठीक है, इसमें तो सही से लिखा नहीं जा रहा है तब। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। If the width of canal is 1 metre then the freeboard will be, तो इसका जो करेक्ट आंसर बन जाएगा वो बन जाएगा आपके पास पॉइंट थ्री जीरो मीटर, ठीक है। इसकी टेबल भी बता दूं मैं आपको, तो इसकी टेबल आपको बहुत ज़रूरी याद करनी पड़ेगी। तो इसकी टेबल बता देता हूँ आपको। तो डिस्चार्ज देख लीजिए, डिस्चार्ज और यहाँ पर से फ्री बोर्ड, ये फ्री बोर्ड है, ठीक है। डिस्चार्ज देख लेते हैं हमारे पास, अगर हमारे पास 10 से छोटा है तो इसको क्या कितनी वैल्यू हो जाएगी, जीरो पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगी, ठीक है। वहीं 5 से 10, 1 से 5 और 1 से अगर ज़्यादा हो गया और जीरो पॉइंट जीरो सिक्स से भी छोटा हो गया तो क्या हो जाएगी वैल्यू, है ना। तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी आपके पास जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है, यानी कि जी-, 5 से 10 में जीरो पॉइंट सिक्स होती है, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव हो जाती है 1 से 5, और अगर 1 से छोटी है डिस्चार्ज की वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री हो जाती है। वहीं पर बात करें zero point zero six, zero point one से कितनी हो जाती है, जीरो पॉइंट वन फाइव तक ले लेते हैं वैल्यू फ्री बोर्ड की, ठीक है। इसको देख लीजिए, इसमें से पक्का एक ना क्वेश्चन आएगा, क्योंकि रि-, रिपीट भी होते हैं। तो देखिए क्या होता है पेपर में, उसके आसपास वाले क्वेश्चन लगाइए, बस क्लियर हो जाता है, ऐसी दिक्कत नहीं है। और हाँ, मैं एक अलाउंस कर देता हूँ आपसे, क्या, क्या होता है कि मैंने अभी 2000 क्वेश्चन की सीरीज़ बना स्टार्ट करने वाला हूँ मैं 4-5 तारीख से, ठीक है, 5 तारीख से 2000 क्वेश्चन की ड्राफ्टमैन की सीरीज़ स्टार्ट करने वाला हूँ, तो उसमें ज़रूर जुड़िए, ठीक है जी। जिसको जुड़ना है, आईटीआई वाले और डिप्लोमा वाले दोनों आ सकते हैं इसमें, है ना। और सबको बता देना जितने भी आपके फ्रेंड होंगे, 2000 क्वेश्चन की सीरीज़ स्टार्ट होगी। पर डे 20-20 या 30-30 क्वेश्चन करेंगे, यानी कि 1-2 महीने में आपका कंप्लीट हो जाएगा 2000 क्वेश्चन की सीरीज़। तो बात कर लेते हैं हम अब 81 क्वेश्चन की। Beam in the which one end is fixed and other is called is, कोई क्वेश्चन नहीं है, बेकार सा है, कैंटिलीवर, ठीक है।
The clear cover of slab, इसमें भी कुछ नहीं है, फिफ्टीन एम एम का लिया जाता है, ठीक है। In generally R C C work the recommended proportional of material is, देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या था, जो आयोग ने हमारे पास जो आंसर सही करा था वो करा था ऑप्शन नंबर डी सही करा था, ठीक है। जबकि करेक्ट आंसर कौन सा बनता है आपका आरसीसी वर्ग के लिए हमारे पास कौन सा है, एक डेढ़ तीन एम ट्वेंटी, ठीक है, एम ट्वेंटी हम यूज़ करा जाता है इसमें। The coefficient of thermal expansion of cement concrete is, तो वो कि वो कौन सी रख जाती है सीमेंट कंक्रीट में, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और एक क्वेश्चन और था कि जो मैं कह रहा था आपसे सस्पेंस से डाउट है करके, ठीक है। जब हमारे पास कंक्रीट श्रिंक होती है तो वो क्या हो जाता है, कुछ टेंशन में हो जाती है, ठीक है। तो उसका आंसर होगा टेंशन करके होगा, ठीक है। आप उसको करेक्ट कर लीजिए, उसको मैंने जरा चेक करा आपके लिए, ठीक है। उसका क्या आंसर है आपका, टेंशन, टेंशन क्रैक आ जाते हैं उसमें जब कंक्रीट, ठीक है। On increasing the quantity of carbon in steel on the following will decrease, क्या हमारे पास डिक्रीज हो जाती है वो टेंसिटी, यानी कि डक्टिलिटी को ही हम ये बोला जाता है टेंसिटी, ठीक है। कई बच्चों को नहीं पता होगा। Nearest edge of the distance centre member in rivet should not be less than 1.5 D, क्या हो जाएगी 1.5 डी हो जाएगा। यह हमारे पास किसके लिए होती है, मशीन के लिए होती है बेसिकली। और 1.7 डी किसके लिए होती है, हैंड के लिए होती है, एज डिस्टेंस, हैंड एज, हैंड के लिए क्या होती है, एज डिस्टेंस, ठीक है, 1.7। RCC column is regarded the long column is the ratio of long column क्या होता है हमारे पास, तो लॉन्ग कॉलम बस कॉलम से आ गया, आरसीसी है लॉन्ग कॉलम है तो 60, ठीक है। अगर 3 से कम है, 3 से कम है तो पेडिस्टल, और वहीं 3 से 12 के बीच में है तो शॉर्ट कॉलम, 12 से 60 के बीच में है मीडियम कॉलम, और 60 से अगर ज़्यादा हो जाए तो क्या हो जाएगा लॉन्ग कॉलम, तो यहाँ पे लॉन्ग कॉलम आ गया। Partially sector of factor of concrete is, partially बोल दिया तो एल एस एम बोल दिया, ठीक है, पार्सली एल एस एम बोल दिया, पार्सली मतलब एल एस एम। अगर पार्सली नहीं बोला है तो डब्ल्यू एस एम में होगा, ठीक है, डब्ल्यू एस एम लगाते हैं आप इसमें, पार्सली बोला है तो एल एस एम, ओके। तो एल एस एम के केस में क्या हो जाता है, one point, sorry, one point five, ठीक है, ये स्टील के लिए होता है, 1.15 किसके लिए, स्टील के लिए होता है।
The under surface of an arch is called intrados, कुछ नहीं है, बेकार सा क्वेश्चन है, बहुत ईजी है। The cavity wall generally provide of, देखिए ये डैमनेस को भी प्रिवेंट करता है, हीट इंसुलेंस भी होता है, साउंड एंड इंसुलेंस भी होता है, ऑल ऑफ दिस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, ज़्यादा चांस होते हैं कि ऑल ऑफ दिस वाले करेक्ट हो जाए। The bearing capacity of soil can be improve by increasing depth of footing में भी करता है, ड्रेनिंग ऑफ सब सॉइल में भी होता है, ramming the granular material like crushed stone, all of this का करेक्ट आंसर। अ टेम्परेरी रिजिड, क्या बोल रहा है, a temporary rigid structure having platform to ensure labour, labour to work, ठीक है, क्या बोल रहा है, labour to work different stage of building, यानी कि स्कैफोल्डिंग जो हम बैम्बो के बनाते हैं स्कैफोल्डिंग, ठीक है, जब हम क्या करते हैं किसी बिल्डिंग में हम पेंट वेंट करने के काम में आता है, ठीक है, स्कैफोल्डिंग। पेंट कर लिया, जैसे हमारे पास हाई राइज बिल्डिंग में हमारे पास प्लास्टर करना हो तब स्कैफोल्डिंग हम यूज़ करते हैं, जैसे हमारे पास लिफ्ट में प्लास्टरिंग करना हो। The piece of brick cut with is one corner equivalent half the length of the length of breadth of the full brick is known as, यानी कि ये बोल रहा है कि एक ईंट थी, है ना, उसको हमने क्या कर दिया, हाफ आधा कट कर दिया यहाँ से, ठीक है। इसको, इसको कितना कट करते हैं, थ्री बाई फोर कट कर देते हैं। इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है आपके पास किंग क्लोजर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, किंग क्लोजर बोला जाता है, ठीक है। फिर बात करें the height of the first storage of building 3.20 metre and rise is 13 centimetre, number of trade, ठीक है। इसको होमवर्क दे दूँ क्या, चलिए बता ही देता हूँ मैं इसको, ठीक है, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। तो पहले आप सॉल्व करिए, एक मिनट का समय दे रहा हूँ मैं, क्योंकि मैं बता दूंगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा ना। चलिए छोड़िए, बता ही देता हूँ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा 24 होगा। आप देखिए कैसे होता है, ठीक है, 24 करेक्ट आंसर कैसे हो जाएगा, इसको मिनिमाइज कर देते पहले। तो देखिए क्या दे रखा, 3.20 मीटर के क्या दे रखी हमें राइस दे रखा ना, तो इसको अपने अपन क्या कर देगा, 300 सेंटीमीटर में चेंज कर दो, 320 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है, 320 सेंटीमीटर हो गया है। अब क्या कर देंगे हम, राइस निकाल देंगे यहाँ से, राइस बराबर 320 अपॉन 13 सेंटीमीटर, यानी कि बिल्डिंग की जो हाइट है क्या होता है, हाइट अपॉन राइस हो जाता है, ठीक है, हाइट अपॉन राइस, ये फॉर्मूला होता है इसका।
ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाता है, एक फॉर्मूला और आता है, क्या होता है, ट्रेड बराबर राइस माइनस वन, ये राइस है, ओके, राइस माइनस वन कितना हो गया यहाँ से अगर आप करोगे तो कैलकुलेट तेरह ट्वेंटी फाइव, यहाँ से ट्वेंटी फाइव है क्या, ट्वेंटी फाइव माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे आपको समझ में, हमने सबसे पहले क्या करा, थ्री पॉइंट टू जीरो मीटर की एक हाइट दी थी बिल्डिंग की, उसको हमने सेंटीमीटर में चेंज कर दिया। क्यों करा, क्योंकि यहाँ पर भी सेंटीमीटर था, ठीक है, इसलिए हमने सेंटीमीटर में चेंज कर दिया। अब हमने क्या करा, हमने राइस निकाल दिया यहाँ से, तो राइस नहीं है ये, बेसिकली हाइट निकाल रहे हैं हम, three hundred twenty upon thirteen कर दिया हमने, ये राइस नहीं है, three hundred twenty upon thirteen कर दिया, ठीक है। इसको आ गया ट्वेंटी फाइव। तो फॉर्मूला हमारा होता है ट्रेड इज इक्वल टू क्या होता है, trade is equal to rise minus one. तो हमने राइस निकाल दिया था पच्चीस, पच्चीस ये आ गया था हमारे पास, क्या आ गया राइस पच्चीस आ गया, माइनस वन बराबर चौबीस, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसको, बहुत ईजी है, फॉर्मूले याद होने चाहिए आपके पास। Couple roof is used for span, तो इसका कुछ कोई बहुत सरल है, थ्री पॉइंट फाइव मीटर से कम होना चाहिए, थ्री पॉइंट नाइन फाइव मीटर या फिर उससे भी कम होनी चाहिए जो कपल रूफ होते हैं, ठीक है। In coping slope provide for D P C R, इसकी वेदरिंग करी जाती है। Answer, the place where two sloping roof meet off together is, तो दो यहाँ पे से मिल गया हमारे पास रूफ, इसको क्या बोलते हैं, रिजिड बोलते हैं, रिजिड ओनली, ठीक है। ये हमारे पास क्या होता है, रिजिड होता है, दो रूफ से मिल गया ना, एक यहाँ होगा एक इधर की साइड होगा ना, एक यानी कि यहाँ पे होगा, एक इधर की साइड स्लोप होगा इसका, तो रूफ से मिल गया, तो इसको क्या बोलते हैं, रिजिड बोलते हैं हमने, याद रखना, ठीक है। फिर हम नाइन्टी एट में पहुँच जाते हैं, damp problem, damp problem is mostly produce by, देखिए डैम जब हम भी डैम या फिर डैमनेस को कम करने के लिए क्या होता है कि हम क्या करते हैं उसमें, आपने बिल्डिंग भी बनाई होगी डैम प्रूफ कोर्स के लिए क्या करते हैं हम, सीमेंट में या तो हम कुछ मिला देते हैं केमिकल, ठीक है, या फिर हम क्या करते हैं ब्रिक की मैसनरी कर देते हैं। यहाँ पे स्टोन की मैसनरी कुछ नहीं होती है, स्टोन स्टोन का स्टोन तो फाउंडेशन के नीचे डाले जाते हैं ना, तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, करेक्ट बी हो जाएगा, ठीक है। तो a full brick of stone which is lead its length of perpendicular, perpendicular जो वॉल के परपेंडिकुलर डाला जाता है बेटे उसे क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हमारे पास हेडर, ठीक है। पैरेलल डालेंगे तो स्ट्रक्चरल, पैरेलल समांतर, ठीक है। The highest central wedge shaped block on arch is called, जो highest central wedge of the shape, ठीक है, हाईएस्ट बोला है तो हाईएस्ट कौन सा होता है, की स्टोन। जो आर्च में हमारे पास जो सेंट्रल बन जाता है, सेंट्रल बीच में, ये क्या होता है, की स्टोन ही तो होता है ना, की स्टोन या क्रस्ट भी बोलते हैं हम, ठीक है, की स्टोन या क्रस्ट भी बोला जाता है इसको। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, की स्टोन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बेसिकली हम कुछ बातें कर लेते हैं, है ना, ड्राफ्टमैन के बेसिकली में। अब क्या होता है हमारे पास, देखिए अभी मैं ड्राफ्टमैन के लिए कुछ बता देता हूँ आपको। देखिए ड्राफ्टमैन के लिए, ड्राफ्टमैन, ठीक है, draftsman civil के लिए हम क्या कर रहे हैं कि जो आईटीआई और डिप्लोमा दोनों है उसमें क्या कर रहे हैं हम, 2000 क्वेश्चन होगी, एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है, इसी में ही होगी यूट्यूब में एमसीक्यू स्टार्ट सीरीज होगी 2000 प्लस, ठीक है, इसमें 2000 प्लस 2000 से ऊपर भी हो सकते हैं, 2500 भी हो सकते हैं, ठीक है। पर डे के इसमें क्वेश्चन कितने रहेंगे, पर डे के क्वेश्चन रहेंगे इसमें 30 क्वेश्चन, ठीक है, वो भी एमसीक्यू बेस्ड रहेंगे ओनली। उसमें आपको एडिशनल नॉलेज भी मिलते रहेगी बीच बीच में, जिसमें हम क्या कवर करेंगे, जिसमें हम कवर करने वाले हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग और स्टार्टिंग के चैप्टर बता रहा हूँ, बीएमसी, ठीक है, ये स्टार्टिंग के होंगे और बाकी हम आगे वो करते रहेंगे, ठीक है, सीरीज वाइज। पहले इस पर हम रिस्पॉन्स अच्छा आएगा, रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तभी ये स्टार्ट, यानी कि आप कमेंट में बताइए स्टार्ट करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, तभी मैं स्टार्ट करूँगा। जब तक 50 कमेंट लगभग नहीं आएंगे तब तक मैं स्टार्ट नहीं करूँगा। और हाँ, टीएचडीसी के लिए अभी अगस्त में क्या होने वाली है, एक न्यूज़ आने वाली है, ठीक है, एक क्या आने वाली है, न्यूज़ आने वाली है अगस्त के फर्स्ट फर्स्ट में, शायद वो एग्ज़ाम के रिलेटिव होगा, है ना, वो इतना तो मुझे पता नहीं है, एग्ज़ाम के रिलेटिव होगा वो कुछ ना कुछ। नोटिफिकेशन आया था, ठीक है, उनका मैसेज आया था कुछ, तो कुछ न्यूज़ मिल जाएगी। शायद सितंबर में एग्ज़ाम कंडक्ट करा दिया जाए। एग्ज़ाम इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि क्या हो रहा है कि यूपी में आप देख रहे हैं कितने लेट लेट पेपर होते हैं, अगर उत्तराखंड का होता करा देते अभी तक, ठीक है। तो देखिए टीएचडीसी के लिए कई स्टूडेंट वालों स्टूडेंट ने बोला था, ठीक है, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं उनके, कल मैं नाम भी बताऊंगा आपको, शो करूंगा, ठीक है। बहुत देखिए जो कमेंट कर रहा है वो एक डेडिकेटेड तरीके से एक तैयारी कर रहा है मुझे लगता है टीएचडीसी के लिए। और कई एग्ज़ाम है, ठीक है, जैसे एक हमारे पास कमल कुरिया भी जुड़े हैं, है ना, बहुत से फ्रेंड हैं, ठीक है, संतोष हैं, ठीक है, बहुत है जो कमेंट करते रहते हैं, ठीक है, गर्ल्स भी हैं कई, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे बोल रहे थे कि मैथ की सीरीज़ स्टार्ट करें ना। देखिए मैं बता देता हूँ आपको क्या करें आप, मैं आपको धोखे में नहीं रखना चाहता। देखिए आर एस अग्रवाल उठाइए, उसको आप सॉल्व करिए, ठीक है, उसको आप सॉल्व करिए आर एस अग्रवाल को। कुछ ही नहीं है आपके पास, थर्टी डेज़ में वो सॉल्व हो जाती है, आराम से सॉल्व हो जाएगी। उसमें भी आपको सबसे पहले क्या करना है, परसेंटेज वाले चैप्टर उठा लेने हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको परसेंटेज लेना है, फिर आपको क्या लेना है उसके बाद प्रॉफिट ले लेना है, प्रॉफिट एंड लॉस। फिर आपको क्या करना है, एज वाले ले लेने हैं। देखिए इसी से अगर परसेंटेज निकाल दिया ना, इसी से हमारे पास सब कुछ लेट होते जाते हैं, ठीक है। एज वाले, फिर टाइम एंड वर्क, ऐसे ऐसे आपको मैंने एक वीडियो बना रखी है, वो आप देख सकते हैं टी एच डी से मैं क्या पढ़े क्या छोड़े करके। और हाँ, ड्राफ्टमैन के लिए मैंने एक वीडियो बना रखी, उसमें भी मैंने बता रखा है कि किस सब्जेक्ट का कितना आ रहा है वेटेज, हमने डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूट करा है, ठीक है। उसको तो आप देख सकते हैं किस सब्जेक्ट में कितना आ रहा है। तो बाय द वे आपसे मिलते हैं फिर, अगर इस सीरीज स्टार्ट करनी होगी तो कमेंट कर देना, पर फिफ्टी कमेंट चाहिए मुझे, ठीक है। आप इतने पैसे खर्च करते हैं, ठीक है। अभी कोर्स बेचेंगे कई कई तीन तीन हज़ार पाँच पाँच हज़ार के, ठीक है। ड्राफ्टमैन के लिए कुछ नहीं आता, कोर्स के चक्कर में मत पड़ना, देखिए वो तो अपना बेचने के लिए चक्कर में है, ठीक है। बाय द वे आपकी मर्जी है, ठीक है। तो draftsman civil के लिए हम two thousand plus M C Q start कर रहे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। तो आप बताइए कैसा रहेगा कमेंट में, फिफ्टी कमेंट जिस दिन आ जाएंगे उस दिन मैं उस उसे स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। वो भी ए I T T exam से रिलेटिव होंगे, कौन से एग्ज़ाम से, A I T T exam से ही रिलेटिव होंगे ड्राफ्टमैन के, ठीक है। तो बाय द वे मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you and like and subscribe ज़रूर करें, ठीक है। जो भी नए स्टूडेंट जुड़े हैं एंड जिसका भी कल एग्ज़ाम होगा एन डब्ल्यू डी ए का, तो उसके लिए best of luck, N W D A वालों के लिए बेस्ट ऑफ लक, ठीक है, एंड ऑल द बेस्ट, ठीक है। अच्छे से एग्ज़ाम करके आना, ठीक है। तो thank you and subscribe and like ज़रूर करें और अपना रिव्यू ज़रूर दें कैसी लगी वीडियो, ठीक है। तो thanks, मिलते हैं, जय हिंद जय भारत।